नमस्कार, स्वागत है आपका बिहारी न्यूज में, मैं हूँ आपके सांत अभे विशाल आज केल हमारी जीवन सैली ऐसी हो गई है जिसमें वजन बढ़ना स्वाभाविक है ज्यादातर लोग बढ़ते वजन से परिशान हैं ऐसा भी देखा गया है कि कुरोना काल में लॉक्टाउन के बाद से लोगों में वजन बढ़ने की सिकायत सामने आ रही है ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इस दौरान लोगों के सारेरी गत्विध्यों में कमी आई थी वही वजन घटाने के लिए लोग कई उपायों का सहारा ले रहे हैं कई लोग तो वजन घटाने के लिए भोजन में कटाउती कर रहे हैं हेल्थ एक्सपर्ट्स का मानना है कि खाने में कटाउती करना गलत है अगर आप वास्तों में वजन घटाना चाह रहे हैं तो भोजन से परहेज मत कीजिए बलकि भोजन को healthy twist देने के लिए कोशिस कीजिए इस संबंद में जानकारों का मानना है कि healthy diet लेकर आप अपना वजन आसानी से घटा सकते हैं इस तरह सरीर में कमजोरी भी नहीं आती बताया जाता है कि वजन घटाने के लिए कुछ सबजियां बहुत ही फायदेमंद है तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे उन सबजियों के बारे में जो वजन घटाने में बहुत ही फायदेमंद माने जाते हैं शलगम वजन घटाने के लिए शलगम बहुत ही लाबकारी है अगर आप अपने वजन घटाना चाहते हैं तो सलगम आपके लिए फाइदेमन साबित हो सकता है Health experts का मानना है कि सलगम एक बहुत ही अच्छी सब्जी है इसका सेवन करने से वजन नहीं बढ़ता है और ना ही बधहजनी की समस्या रहती है आप सलगम का सूप भी बना कर पी सकते हैं या सब्जी के रूप में भी सलगम का इस्तिमाल कर सकते हैं वजन घटाने के लिए फूल गोभी भी काफी असरदार है अगर आप तेजी से वजन घटाना चाहते हैं तो आपको अपने डाइट में फूल गोभी को ज़रूर सामिल करना चाहिए कहा जाता है कि फूल गोभी को पचाना बहुती आसान होता है और इसे खाने से वजन भी नहीं बढ़ती हाला कि अभी सला दी जाती है कि फूल गोगी का जादा तेल या घी में तलकर नहीं खाएं वरना वजन घटाने में यह कारगर सिद्ध नहीं होगी वजन कम करने के दिसा में ब्रोकली के सेवन भी फायदेमंद माना जाता है जिन लोगों को अपना वजन जल्दी कम करना है वो ब्रोकली को अपने खाने में शामिल कर सकते हैं ऐसा माना जाता है कि ब्रोकली के सेवन करने से आपका वजन तेजी से घट सकता है ब्रोकली को अप को अपने खाने में शामिल करके आप अपना वजन आसानी से कम कर सकते हैं, हाला कि हम यह नहीं कहते हैं, लिए आपको सिर्फ इनी सबजियों पर आस्रित रहना है, यह सबजिया सिर्फ इसलिए है ताकि आप अपने भोजन में कटौति ना कर सकें और हेल्दी खाना खा सकें, आपको और भी कई कारगर उपाय करने होंगे जो वजन घटाने में आपकी मदद करते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमारे द्वारा ये दी गई जानकारी आपके काम आएगी। अगर इस संबंध में आपके मन में भी कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप हमें अपना सुझाओ कमेंट भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रिए बिहारी नूज धन्यवाद।